एंडिये में जो हमारे कोटे की 13 सीटे मिली थी उनमें हम 8 सीटों पर जीते हैं और सभी मानिय विधान पार्षदों का कल शबत गरहन समा हुआ और आज भारतिय जनता पार्टी से जीते हुए सभी विधान पार्षद यहां पर मौझूद हैं मैं सभी को बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूं और बिहार की जनता और जन प्रतिनिधी जन प्रतिनिधियों को धन्यवाद देता हूं कि जिस प्रकार आम चुनाव में भारतिय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटे देने का कार्य बिहार की जनता ने किया था उसी प्रकार इस चुनाव में भी सब प्रतिनिधियों की उमीद में खरा उत्रेंगे और पंचायती राज को लेकर के जन पंचायती इस तरिया जो हमारे जन प्रतिनिधिये उनकी समस्याओं को विदान परिशद में पुर्जोर धंग से उठाएंगे यह भी एक सच है कि अगर पचास प्रतिशत आरक्षन मिला तो यह इसी NDA की सरकार में नितिश कुमार जी के मुख्य मंतर तो काल में मिला और दो हजार चौदा के बास जहां एक पंचायत में एक मुख्या को पांस से साथ आठ राक रुपे मिलते थे आज एक एक पंचायत में जन प्रतिनिधियों को डेड़ करोड से लेके तीन करोड के बीच की राशी दिया तिया और थात प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रितु में राशी को लगभग बीस गुना ज्यादा बढ़ाने का काम किया गया क्योंकि मानिया प्रधान मंत्री जी का यह पुर्ण विश्वास है कि जितने भी पंचायत इस्तर की प्रधान का और उनके विकास का मुख्याधार हमारे त्री स्तरिय जन प्रतिनिधी होना चाहिए और उसी के तहत एक योजनाबत तरीके से खेंद्र सरकार ने मानिया प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नित्रितु में हर पंचायत को पहले से कॉंग्रेस के सब्रशी देने का प्रावधान किया चंदान चल रहा है मैं हमेशा कहता हूं कि चुनाओ से पछले हमारे मित्र लोग जस्त मना रहे हैं चुनाओ के बाद हम ही मनाईए करे बिहार सरकार के जो कार हैं बिहार सरकार के वोपन हमीं होगा झाल झाल